कि वर्काउट से पहले और वर्काउट के बाद क्या खाना चाहिए इसलिए वो अपने फिटनेस गूल को कभी भी अची भी नहीं कर पाते हैं और ऐसे में कुछ लोग तो इंजेक्शन का इस्तमाल करना भी शुरू कर देते हैं जो की आगे चलके बॉडी को काफी नुकसान प जाते हैं तो वजन तेजी से बढ़ने लगता हैं लेकिन वजन तेजी से बढ़े इसके लिए exercise पहले और बाद में खाया जाना बाद होना बहुत जरूरी है क्यूंकि अगर आप पूरे दिन खाते रहें और exercise से पहले और बाद क्या खाना है आपको नहीं पता हो तो सहत का बनना सिर्क मुश्किल ही नहीं होता बलकि बॉड़ी को जो खाना चाहिए वो नहीं मिलने के वज़ा से बॉड़ी स्ट्रिंक होने लगती हैं और बढ़ने के वज़ाएं घटने लगता हैं तो इसलिए आज इस वीडियो में हम बात करेंगे वर्काउट से पहले और बाद में खाये जाने वाले कुछ सबसे असरदार घरेलो नुस्खे के बारे में और कुछ ऐसे टिप्स जिसका अगर आप ख्याल लखेंगे तो बहुत जल्द ही आप अपने सहत में कमाल का फर्क महसूस करेंगे इस वीडियो को हम दो हिस्से में डिवाइड करेंगे पहले हिस्से मे हम जानेंगे कि वर्काउट से पहले क्या खाना चाहिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए और दूसरे हिस्से में हम जानेंगे कि वर्काउट के बाद क्या खाना चाहिए जिससे के शरीर का तेजी से विकास हो तो पहले हम बात करेंगे वर्काउट से पहले खा कार्बोहाइडेट हमारी बॉड़ी में इनरजी पैदा करता है जिसे की वेट लिफ्टिंग में काफी असानी होती है और जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि एक्सेस करते वक्त मसल्स ब्रेकडाउन होते हैं यानि मांसपेश या फैलती है इसलिए वर्काउट से पहले प्रोट मौझूद होता है लेकिन वर्काउट से पहले ऐसे कार्बोहाइडेट कंसूम करना चाहिए जिसमें फैट बिल्कुल भी ना हो या फिर बहुत कम हो क्योंकि अगर आप एक परसंट भी फैट कंसूम कर लेते हैं तो यह पेट में जाकर काफी देर तक रुख जाता है और जल से चे कार्बोहाइडेट सोर्स की तो वो है सूइट पोटेटो और बनाना इन दोनों में भी अगर देखा जाये तो सूइट पोटेटो कार्बोहाइडेट का सबसे बेस्ट सोर्स है सूइट पोटेटो को हिंदी में शकरकंदी कहते हैं और यह आलू के ही तरह जमीन के जो शरीर में काफी इनर्जी रिलीज करता है इसलिए इसे कार्बो हाइडिट का पावर हाउस भी कहता है अब बात आती है कि प्रोटीन का सबसे अच्छा सोर्स क्या है तो प्रोटीन का सबसे बेस्ट सोर्स है एक वाइट्स यानि अंडे की सफेदी यूँ तो अंडे की सफेदी देखने में बहुत साधारन और पानी जैसी दिखती है लेकिन इसमें प्रोटीन बहुत अधीक मातरा में होता है जो कि वर्काउट के दौरान ब्रेक डाउन हो रहे हैं मसल्स को तेजी से रिपैर करते हैं इसलिए वर्काउट से पहले दो उबले हुए स्वीट पोटेटो और तीन से चार एक वाइट्स खाना बहुत जरूरी है ख्याल रहे कि अंडे की योग यानि अंडे का पीला वाला हिस्सा एक भी ना खाये क्योंकि उसमें भी प्रोटीन तो होता है लेकिन प्रोटीन के साथ साथ बहुत अधीक मातरा में फैर भी होता है अगर आप चाहें तो अंडे के पीले वाले हिस्से को अलग निकाल के रख सकते हैं और वर्काउट के 15-20 मिनट बाद आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं वर्काउट करते समय पसीना भी निकलता है इसलिए बौडी के वाटर लेवल को मेंटेन करने के लिए वर्काउट के दौरान 15-20 मिनट में पानी पीना भी बहुत जरूरी है लेकिन ख्याल रहे कि हर बार पानी की मातरा छोटे गलास से आधा गलास या उससे भी थोड़ा कम ही होनी चाहिए क्योंकि ज़्यादा पानी पीने से भी वेट लिफ्टिंग में प्राबलम हो सकती है तो अब बात आती है पुस्ट वर्काउट मील्स यानि वर्काउट के बाद क्या खाना चाहिए वर्काउट के तुरंट बाद मसल टीसूस को रिपैर होने के लिए प्रोटीन लेना बहुत जरूरी है प्रोटीन के लिए एक वाइट जो सबसे बेस्ट है क्योंकि इसमें सब के सब एमीनो एसिद्स पाये जाते हैं जो ब्रेकडाउन हुए मसल टीसूस को तेजी से रिपैर करता है और ये फास्ट डाइजेस्टिबल भी होता है और वर्काउट के 15-20 मिनट बाद बॉड़ी को भारी भर कम निट्रेशन की जरूरत पड़ती है क्योंकि वर्काउट के बाद बॉड़ी पूरी तरह से ब्रेकडाउन हो जाती है इसलिए उसे बहुत कुछ चाहिए होता है फिर से रिपैर होने के लिए ऐसे में आप जो कुछ भी खाएंगे आपकी बॉड़ी उसे एबसॉब कर ले कुछ लोग तो वर्काउट के बाद सिर्फ दो केले खाकर ही रह जाते हैं लेकिन ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है क्योंकि वर्काउट के 15-20 मिनिट बाद आपकी बॉड़ी को चाहिए प्रोटीन, कार्बोहाइडेट, फैट, स्केल्सियम, मिनरल्स और वैटमिन और अगर आप ये सब कंजूम नहीं करते हैं तो बॉड़ी श्रिंक होने लगती है और बॉड़ी जल्दी ग्रो नहीं कर पाती तो वर्काउट के 15-20 मिनिट बाद प्रोटीन के लिए अंडे का फ्राई ले सकते हैं क्योंकि उबले हुए अंडे के मुकाबले फ्राई अंडे में फैट और प्रोटीन दोनों ही जादा होते हैं और आप चाहे तो प्रोटीन के लिए ग्रिल चिकन, फीश और दाल भी कंसूम कर सकते हैं और कार्बो हैडर तो बहुत सारे हैं जैसे की ब्राउन राइस, वाइट राइस, रोटी, चावल, केला, खजूर, दूर, पोटेटो और स्वीट पोटेटो यानि इसमें से जो भी आपके पास आवलेबल हो, आप उसे कंसूम कर सकते हैं और फैटी फूट की अगर हम बात करें, तो बादाम, अक्रोट, काजू, मक्षन, पनीर में से जो भी आपके पास हो, आप उसे कंसूम कर सकते हैं और अगर आप ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते और आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है तो एकलिस्ट आप वर्काउट के तुरंट बाद एक से दो उबले हुए अंडे की सर्फेरी और वर्काउट के 15 से 20 मिट बाद चावल के साथ डाल और एक से दो अंडे का फ्राई प गंटे की अच्छी नीद लें और हो सके तो दो पहर लंच के बाद भी एक से दो घंटे की नीद जरूर लें क्योंकि सोते वक्त बाड़ी सबसे ज़्यादा तेजी से रिकवर होती है और एक अच्छी सहत के लिए एक अच्छी